दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा WhatsApp Business का अकाउंट पर्मानेंटली डिलीट कैसे करते हैं दोस्तो आपने WhatsApp Business पे अकाउंट पनाय हुआ है और उस अकाउंट को आप हमेशा के लिए यहां से डिलीट करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को देखते रही है दोस्तो आपको WhatsApp Business अकाउंट को डिलीट करने के लिए आपको क्या करना है आपको WhatsApp App पे क्लिक करके रखना है और उसके बाद दोस्तो यहां पे आपको अनिस्टॉल का ओप्शन दिखेगा आपको यहां से अनिस्टॉल नहीं करना है इससे क्या होगा कि आपका अप अनिस्टॉल होगा आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा आपको क्या करना दोस्तो WhatsApp Business अपको ओपन कर लेना है एंड ओपन करने के बाद दोस्तो आपको यहां पे भुशने टूल के नीचे आपको सो करेगा, आपको इस पे क्लिक करना है, एड इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे 5 आपशन सो करेगा, Security Notification, 2HT Verification, Change Number, Request Account Info, and Delete My Account, आपको यहाँ पे Delete Account के आपशन पे क्लिक करना है, delete account के option पे click करते हैं तो आपको यहाँ पे दीखेगा if you delete this account अब यहाँ पे अगर account को delete करेंगे तो क्या-क्या delete होगा यहाँ पे आपका group वगरा delete हो जाएगा उसके बाद दोस्ते message history delete होगा आपने यहाँ पे channel वगरा बनाया होगा यहाँ पे वगरा बनाया होगा अब नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको country select करने के लिए बोलेगा आपका यहाँ पे इंडिया select होगा अगर आप अदर country ऐसे हैं तो वह भी आप यहाँ पे select कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप नीचे आते हैं तो आपको phone number का options हो करेगा phone number पे click करना है और आपको अपना phone number डालना है वह वाला जिससे आपने अभी वार्शेप अकाउंट है तो मैं यहाँ पे वह वाला नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ मैं अपना वह वाला नंबर डाल दिया हूँ और उसके बाद दोस्तों आपको delete account के option पे click कर देना है delete account के option पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको बोलेगा एक region देने के लिए कि किस region से आप वार्शे business का account delete कर रहे हैं तो आप यहाँ पे select click करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सार options हो करेगा आप यहाँ पे दे सकते हैं आप यहाँ पे कोई भी region select कर सकते हैं मैं यहाँ पे order कर देता हूँ और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे delete account के option पे जैसे ही click करेंगे आपका वार्शेप business का account जो है delete हो जाएगा मैं click नहीं करा हूँ क्योंकि मुझे permanently अभी वार्शेप account delete नहीं करना है आप इस पे click करेंगे बस आपको जो है एक नया interface खुल के आएगा जब आप वार्शेप को install करते हैं वार्शेप business को तो नया interface देखने को मिलता है उससी तरीके से आपको देखने को मिलेगा तो इस त तरीके से वार्शेप business का account आप delete कर सकते हैं